राधे कृष्णा फ्रेंड्स, मेरा नाम उमा जिंदल है और आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel commerce net point पर। फ्रेंड्स, पेपर टू की यूनिट सिक्स, जिसमें हम अभिप्रेरणा के सिद्धांतों के बारे में पढ़ रहे थे और लास्ट क्लास में मैंने आपको मैकलेलैंड की आवश्यकता के सिद्धांतों के बारे में बताया था और आज हम पढ़ेंगे विक्टर व्रूम का प्रत्याशा सिद्धांत। तो देखिए, विक्टर व्रूम का प्रत्याशा सिद्धांत यानी कि expectancy theory of victor vroom. Victor vroom ने अभिप्रेरणा के प्रक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन किया। तो देखिए, जो विक्टर व्रूम थे उन्होंने जो प्रत्याशा सिद्धांत का प्रतिपादन किया वो एक प्रक्रिया सिद्धांत है, ठीक है। वो एक प्रोसेस की तरीके से बताया गया है कि जो हमारी अभिप्रेरणा है वो एज अ प्रोसेस चलती रहती है। तो ये प्रक्रिया सिद्धांत इन्होंने प्रतिपादित किया। यह सिद्धांत प्रयास, निष्पादन तथा प्रतिफल में संबंध बताता है। तो देखिए, जो ये सिद्धांत है वो प्रयास, प्रयास यानी कि हम किसी कार्य को करने के लिए कितने एफर्ट्स लगा रहे हैं, ठीक है, और निष्पादन यानी कि एफर्ट्स लगाने से हमारी क्या परफॉर्मेंस जो है वो कितनी अच्छी हो रही है, और प्रतिफल यानी कि हमारे जो हमारे प्रयास हैं उससे हमें क्या प्रतिफल मिल रहे हैं, इन सभी के बीच इन्होंने संबंध बताया, ठीक है। विक्टर व्रूम ने बताया कि अभिप्रेरण प्रत्याशा यानी कि expectancy, कर्तृत्व यानी instrumentality और सामर्थ्य यानी valence पर आधारित है। इसमें तीन श्रेणियों में संबंध बताया गया है। तो चलिए देखते हैं तीन श्रेणियां कौन सी हैं। फर्स्ट है प्रयास निष्पादन संबंध यानी कि एफर्ट्स परफॉर्मेंस रिलेशन। तो देखिए, प्रयास निष्पादन संबंध क्या कहता है कि यह किसी व्यक्ति द्वारा यह मान्यता होती है कि उसके प्रयास उसे निष्पादन की ओर लेके जाएंगे। यह हमें प्रत्या-, प्रत्याशा यानी expectancy के बारे में बताती है। तो देखिए, कोई भी कर्मचारी है, कोई भी यदि व्यक्ति है, तो वो अपने संगठन में प्रयास क्यों करता है, अपने जीवन में वो प्रयास क्यों करता है? वो प्रयास इसलिए करता है कि अगर वो कुछ अधिक प्रयास करेगा यानी कि अधिक कार्य करने की कोशिश करेगा, ठीक है, तो उससे उसको क्या मिलेगा, उससे उसको कुछ ना कुछ परफॉर्मेंस में उसका, उसके अच्छा होगा और उससे जो उसके रिजल्ट्स होंगे वो काफ़ी अच्छे होंगे, तभी कोई जो कर्मचारी है वो प्रयास करता है, ठीक है। तो ये हमें प्रत्याशा यानी expectancy के बारे में बताती है कि कोई पर्सन एक्सपेक्ट करता है, ये चीज़ एक्सपेक्ट करता है कि अगर वो प्रयास करेगा तो उसका जो निष्पादन है वो अच्छा होगा। अगर उसको ये लगता है कि उसका जो निष्पादन है वो अच्छा नहीं होगा तो कोई भी व्यक्ति जो है, कोई भी कर्मचारी प्रयास नहीं करेगा, ठीक है। तो जो ये, अम, प्रत्याशा होती है ये आत्म प्रभावित पर आधारित होती है, यानी कि आत्म प्रभावित होती है कि जिन कर्मचारियों में मान लीजिए उच्च कोटि की आत्म प्रभाविता होती है, यानी कि उनमें बहुत ज़्यादा आत्म प्रभाविता है, तो वो विश्वास करते रहते हैं कि मतलब हम अगर कोशिश करते रहेंगे यानी प्रयास करते रहेंगे तो वो हमेशा अपने कार्यों को पूरा कर लेंगे, ठीक है। और जिनके अंदर आत्म प्रभाविता कम होती है तो वो क्या सोचते हैं, वो ये सोचते हैं कि जो हम अगर प्रयास भी करेंगे तो हमारे काम इतने पूरे नहीं होंगे, ठीक है। तो देखिए प्रत्याशा से आशय है कि प्रयास निष्पादन की ओर और परिणाम की ओर ले जाएगा। यह आत्म प्रभाविता पर आधारित होती है। प्रत्याशा का मूल्यांकन संभाव्यता के रूप में किया जाता है। यह ज़ीरो से एक के बीच घटती बढ़ती रहती है। तो देखिए जो हमारी प्रत्याशा होती है उसका मूल्यांकन संभाव्यता यानी कि प्रोबेबिलिटी के आधार पर भी किया जाता है। तो ये ज़ीरो से एक घटती बढ़ती रहती है। मान लीजिए कि अगर प्रत्याशा जो है वो उदासीन है, मतलब कि उसका जो संबंध है वो पूर्णतः अनिश्चित है, मतलब उससे अगर अधिकारियों कर्मचारियों को ये लग रहा है कि अगर वो कोशिश करेंगे और वो प्रयास करेंगे तभी भी उनको निष्पादन नहीं मिलेगा, तो वहाँ पर क्या होता है वो शून्य हो जाती है, ठीक है। और अगर जितनी जितनी हमारी जो निष्पादन के बढ़ने के साथ साथ हमारी क्या होती है प्रत्याशा भी बढ़ती जाती है, यानी कि हमारा निष्पादन जो होगा परफॉर्मेंस, हमें पता चलेगा कि हमारी जो परफॉर्मेंस है वो हमारे प्रयास से बढ़ रही है, तो उसी हिसाब से हमारी प्रत्याशा जो है वो भी ज़ीरो से एक की ओर बढ़ती जाती है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट है हमारा निष्पादन प्रतिफल संबंध यानी कि परफॉर्मेंस रिवॉर्ड्स रिलेशन। तो देखिए अभी मैंने बताया आपको सबसे पहले कि कोई भी व्यक्ति प्रयास क्यों करता है, कोई भी व्यक्ति प्रयास करता है ताकि उससे उसकी जो है वो परफॉर्मेंस अच्छी हो, है ना, वो अच्छा परफॉर्म कर सके ऑर्गेनाइजेशन में। उसके बाद जब वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है किसी भी संगठन में, वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो उससे उसको क्या प्राप्त होगा, उससे उसको प्रतिफल यानी कि रिवॉर्ड प्राप्त होंगे, है ना। तो ये बहुत ज़रूरी है कि अगर कोई भी व्यक्ति संगठन में अच्छा परफॉर्म कर रहा है, अच्छा उसको निष्पादन कर रहा है, तो उसको प्रतिफल देना बहुत ज़रूरी होता है किसी भी व्यक्ति को अभिप्रेरित करने के लिए, है ना। तो देखिए यह किसी व्यक्ति द्वारा यह मान्यता होती है कि कार्य निष्पादन प्रतिफल और परिणाम की ओर ले जाती है। यह हमें कर्तृत्व यानी instrumentality के मेंटालिटी के बारे में बताती है। यह निष्पादन और प्रतिफल के बीच संबंध बताती है। यह माइनस वन से प्लस वन के बीच घटता बढ़ता रहता है। तो देखिए जो हमारे कर्तृत्व होता है वो हमारे निष्पादन और प्रतिफल के बीच में संबंध बताता है कि हमारे कितने अच्छा परफॉर्म करने से हमें क्या रिवॉर्ड मिल रहे हैं, ठीक है, हम क्या परफॉर्म करें कि हमें कौन से रिवॉर्ड मिले, इसके बीच में संबंध बताती है, इसके बीच में रिलेशन बताती है, जो कि हमारा माइनस वन और प्लस वन के बीच घटता बढ़ता रहता है, ठीक है। अगर देख ली देखिए जो हमारा कर्तृत्व है अगर वो सकारात्मक है यानी कि पॉजिटिव है, कि अगर किसी कर्मचारी को ये लग रहा है कि जो हमारे परिणाम हैं, जो हमारे रिवॉर्ड्स हैं वो निश्चित हैं, ठीक है, हमें निश्चित ही ये रिवॉर्ड मिलेंगे, तो जो हमारा कर्तृत्व होगा वो भी सकारात्मक होगा, ठीक है। लेकिन अगर हमें हमें किसी भी कर्मचारी को ये लग रहा है कि हमारे जो परिणाम हैं वो अनिश्चित हैं, तो परिणाम अनिश्चित हो गए तो वो हमारा क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है, नकारात्मक हो जाएगा।
उसके बाद देखिए इसको एग्जाम्पल से मैं बताती हूँ। अगर मान लीजिए कि कोई कर्मचारी है, उसको बोनस चाहिए, अपने वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है और उसको बोनस चाहिए ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है, तो अगर उसको लग रहा है कि वो बोनस उसको मिल ही जाएगा, पक्का पक्का उसको बोनस मिल ही जाएगा, तो वहाँ पर क्या होता है, कर्तृत्व अधिक होता है, यानी कि जो हमारा कर्तृत्व होता है वो सकारात्मक होता है, ठीक है। लेकिन अगर उसको लग रहा है कि मुझे बोनस नहीं मिलेगा, अगर उसको ये लग रहा है कि बोनस नहीं मिलेगा, तो जो कर्तृत्व होता है वो माइनस वन हो जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए थर्ड है प्रतिफल व्यक्तिगत लक्ष्य संबंध, यानी कि रिवॉर्ड्स पर्सनल गोल रिलेशनशिप। तो देखिए प्रतिफल व्यक्तिगत लक्ष्य संबंध क्या कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति को विश्वास होता है कि उसके प्रयास उसे निश्चित परिणाम की ओर ले जाएंगे। परिणाम की शक्ति या प्रत्याशा जितनी अधिक होगी, अभिप्रेरण का स्तर भी उतना अधिक होगा, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम सामर्थ्य कहते हैं। तो देखिए हमारा जो टोटल ये जो प्रोसीजर है वो यही प्रोसीजर है कि हर व्यक्ति को ये विश्वास होता है कि अगर वो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा है, कोई भी प्रयास कर रहा है, तो उससे उसकी परफॉर्मेंस अच्छी होगी और वो जब अच्छा परफॉर्म करेगा तो उसे क्या मिलेंगे, उसे रिवॉर्ड्स मिलेंगे, परिणाम मिलेंगे अच्छे वाले, है ना। तो परिणाम की शक्ति, यानी कि परिणाम की शक्ति क्या होगी, परिणाम की शक्ति ये हुई यहाँ पर कि जो उसे प्रतिफल मिल रहे हैं, तो जो उसका लक्ष्य है, जो उसका पर्सनल गोल है कि मुझे ये चीज़ें चाहिए, मतलब अगर मान लीजिए बोनस वाला ही एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर कोई कर्मचारी बोनस लेना चाहता है तो उसको वो ये चीज़ देखेगा कि उसको बोनस मिल रहा है या नहीं, ठीक है। अगर उसको बोनस मिल रहा होगा तभी वहाँ पर अभिप्रेरण का स्तर जो होगा वो अच्छा होगा, नहीं तो अभिप्रेरण बिल्कुल भी नहीं होगा, है ना। अगर उसको बोनस ही नहीं मिल रहा, अगर वो बोनस चाहता है संगठन में और अगर उसको बोनस ही नहीं मिलेगा तो जो अभिप्रेरण का जो स्तर है वो गिर जाएगा, है ना। अगर मान लीजिए कि किसी कर्मचारी को बोनस चाहिए, ठीक है, और अगर हम बोनस की जगह उनको कुछ और अलाउंसेस वगैरह दे रहे हैं, ठीक है, तो कर्मचारी क्या होता है, कर्मचारी मान लीजिए कि प्रतिफल के प्रति जो है उदासीन हो गया, यानी कि ना तो वो खुश हो रहा है, ना तो उसको अच्छा लग रहा है, ना ही उसको बुरा लग रहा है, है ना। तो वो क्या हो जाता है, वहाँ पर उस स्थिति में जो हमारा सामर्थ्य होता है उस वो क्या हो जाता है, वो हमारा शून्य हो जाता है, ठीक है। और अगर जो है जो हमारे बोनस हैं वो बिल्कुल ही अभिप्रेरित नहीं कर रहे, यानी कि उनको नकारात्मक स्थिति में ले जा रहे हैं, तो वहाँ पर हमारा जो सामर्थ्य होता है वो माइनस वन हो जाता है। लेकिन अगर हमारे जो वहाँ पर गोल जो है, जो हमारा जो हमें मिल रहा है प्रतिफल वो अच्छा है, हमारे गोल के अकॉर्डिंग है, गोल के सेट सेटअप में है, तो हमारा जो सामर्थ्य होता है वो सकारात्मक हो जाता है, ठीक है।
उसके बाद देखिए, इस सिद्धांत के अनुसार अभिप्रेरण सामर्थ्य, कर्तृत्व और प्रत्याशा के मिश्रण का परिणाम है। तो सिद्धांत ने यही बताया कि जो अभिप्रेरण होता है वो सामर्थ्य, कर्तृत्व और प्रत्याशा का मिश्रण है, ठीक है। तो इसे एक सूत्र द्वारा भी दर्शाया गया है। तो वो सूत्र क्या है? अभिप्रेरण है सामर्थ्य इंटू कर्तृत्व इंटू प्रत्याशा, यानी कि ये एक दूसरे के मल्टीप्लायर हैं, इनको प्लस माइनस नहीं लिखा जाता, ये एक दूसरे के मल्टीप्लायर होते हैं, यानी कि इनको गुणा के रूप में लिखा जाता है, है ना। तो देखिए अब इसको हम जब अगर ध्यान से देखें, इस जो हमारा फॉर्मूला है इसको अगर हम ध्यान से देखें तो हमें क्या चीज़ों का पता चलता है। इसे हमें पता चलता है कि अभिप्रेरण हमारा तभी सकारात्मक होगा, यानी कि हमारा तभी सकारात्मक होगा, प्लस में होगा, पॉजिटिव होगा, जबकि जो हमारे चर हैं, यानी कि ये जो सभी चर हैं, सामर्थ्य, कर्तृत्व और प्रत्याशा, जब सभी हमारे पॉजिटिव होंगे, है ना, क्योंकि ये मल्टीप्लाई है यहाँ पर, तो जब सभी हमारे पॉजिटिव होंगे तभी जो हमारा अभिप्रेरण है वो भी पॉजिटिव होगा। अगर इनमें से एक भी चीज़ हमारी नेगेटिव चली जाती है, इनमें से एक भी चीज़ अगर हमारी नेगेटिव चली गई तो जो हमारा अभिप्रेरण होगा वो भी नेगेटिव हो जाएगा, है ना। तो इसके लिए हमें क्या ज़रूरी है? इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि सारी चीज़ें हमारी सकारात्मक होनी चाहिए। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है कि अगर इनमें से कोई भी एक चीज़ हमारी शून्य हो जाती है, कोई भी एक चर जो है वो शून्य हो जाती है, तो हमारा अभिप्रेरण भी क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, क्योंकि ये मल्टीप्लाई है। तो हम जब भी, भी ज़ीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा ज़ीरो ही हो जाता है। तो इसलिए अगर इनमें से कोई सा भी चर जो है अगर वो शून्य हो जाता है तो हमारा जो अभिप्रेरण होगा तो वो भी शून्य हो जाएगा। और अगर इनमें से कोई भी जो चर है वो निम्न होता है, यानी कि कम होता है, तो हमारा अभिप्रेरण भी निम्न हो जाएगा। यानी कि हमारी जो आ, सभी चीज़ें हैं, जिसमें जितने भी हमारे इसके अंदर चर हैं, सभी को अधिक होना बहुत ज़रूरी है, अधिक और सकारात्मक होना ज़रूरी है, तभी जो हमारा अभिप्रेरण है वो भी अधिक और सकारात्मक ही हो सकेगा। अदरवाइज़ या तो वो नकारात्मक हो जाएगा, नेगेटिव चला जाएगा, या फिर वो शून्य हो जाएगा, या फिर वो कम हो जाएगा। तो सभी चरों पर यहाँ पे हमें काफ़ी ध्यान देना चाहिए। मैनेजर्स को चाहिए कि वो उनके अकॉर्डिंग, उनके जो गोल सेटिंग्स हैं उनके अकॉर्डिंग ही उनका जो रिवॉर्ड्स है वो रखे और उस उनको उस एनवायरनमेंट में काम दे, जिससे कि उनकी प्रत्याशा, उनकी expectancy जो है वो काफ़ी बनी रहे संगठन के साथ और वो अच्छे काम को कर सकें। तो ये था प्रत्याशा का सिद्धांत जो कि विक्टर व्रूम ने प्रतिपादित किया। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में बने बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स इस वीडियो से बेनिफिट उठा सकें। Thank you.